फेसबुक में एक वीडियो मैंने पोस्ट किया था, उस पर एक क्वेश्चन है जो मैं आपके सामने लेना चाहूंगी और इसी क्वेश्चन पे आज वीडियो बनाना है। मैडम जी, मैं प्रश्न का जवाब चाहता हूं कि मैंने अपनी पत्नी को दूसरे लड़के के साथ फोन पर बात करते पकड़ लिया, फिर उसने कहा मैं अब कभी बात नहीं करूंगी, फिर कुछ दिनों बाद फिर बात की, फिर उसके बाद उसने बात नहीं की। अब यह पता नहीं चल रहा कि अब बात करती है या नहीं। मैं तो काम पर चला आता हूँ, शाम को जाता हूँ, मेरे साथ गलत बर्ताव करती है, कैसे पता करूँ यह बताइए। आज के टॉपिक में हम इसी बारे में बात करेंगे कि पत्नी अगर चरित्रहीन है तो पता कैसे लगाएं। दो मिनट में पता लगा सकते हैं अगर कोई भी व्यक्ति चरित्रहीन है। नमस्कार दोस्तों, मैं कमलेश और आप देख रहे हैं kamlesh soni life experience में आप सब लोगों का स्वागत है। जय श्री राम। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर इस क्वेश्चन का हल आप चाहते हैं तो। सबसे पहली बात कि जो औरत चरित्रहीन होती है वह गैर मर्दों से नज़दीकियां बना के रखती है, उसे समाज का कोई भी डर नहीं होता, कोई भी परवाह नहीं होती। अगर ऐसी महिला है तो समझ जाइए कि वह चरित्रहीन है, क्योंकि जो शरीफ महिलाएं होती हैं ना, वो गैर मर्दों से ज़्यादा संबंध नहीं रखती और वो समाज की परवाह भी करती हैं। एक महिला का चरित्र ही उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण होता है, लेकिन जो महिला चरित्रहीन होती है ऐसी महिलाओं को समाज में अच्छी नज़रों से नहीं देखा जाता और उनके साथ रहने वाले लोगों को भी गलत नज़रिए से देखा जाता है। और दूसरी बात, चरित्रहीन महिला का पूरा परिवार भी बदनाम हो जाता है और कोई भी व्यक्ति चरित्रहीन महिला से शादी नहीं करना चाहता। और अगर आप ऐसी महिला के साथ रह रहे हैं तो समाज में आपकी कोई भी इज्जत नहीं रह जाएगी, कोई भी वैल्यू नहीं रह जाएगी। वैसे तो आज के समय में, आज के आधुनिक युग में यह पता लगाना बहुत ही ईजी होता है, बहुत ही आसान होता है कि आपकी पत्नी या आप जिस भी लड़की के साथ हैं वह चरित्रहीन है, बेवफा है या नहीं है। तो आइए कुछ चीज़ें मैं आपको बताती हूँ जिससे आप समझ पाएंगे कि किस तरह से पता लगाया जा सकता है। पहली बात तो जब आप घर में नहीं रहते, अगर वह हाउस वाइफ है तो घर से बाहर वह तभी निकलेगी जब आप घर पे नहीं होंगे, और इसका पता आप पड़ोसियों से लगा सकते हैं कि अगर महिला चरित्रहीन होती है तो सबसे पहले आपके पड़ोसियों को खबर होती है कि यह महिला कैसी है। आप इन सब चीज़ों से भी पता लगा सकते हैं। जो महिलाएं चरित्रहीन होती हैं वह पति के ना रहने पे ही सबसे ज़्यादा मार्केट सज सवर के या घर से बाहर निकलती है। जो महिलाएं सही होती हैं वह पति के साथ कहीं बाहर जाती हैं, कभी भी अकेले ज़्यादा बाहर नहीं जाती हैं और जब काम पड़ता है तभी जाती हैं। लेकिन जो महिलाएं चरित्रहीन होती हैं वह बस मौका देखती हैं कि कब पति बाहर जाए और वह उनके पीठ पीछे घर से बाहर निकले। आजकल फ़ोन में भी ऐसे ऐप आने लगे हैं जिन्हें आप इंस्टॉल कर सकते हैं, उसके बाद वह फ़ोन में सारी रिकॉर्डिंग कर लेगा वह ऐप, और आप उस ऐप को देख के भी पता लगा सकते हैं कि आपकी वाइफ या आप जिसके साथ है वह कहाँ बात कर रही, किससे बात कर रही है। और दूसरी बात कि आज के समय में फ़ोन से कॉल रिकॉर्डिंग और ये सब निकलवाना भी बहुत इजी हो चुका है। तो जो व्यक्ति, जो महिला गलत कर रही है, सोचती है कि मैं गलत करूंगी, मैं ऐसा काम करके बच जाऊंगी, तो ऐसा संभव नहीं है। इसलिए अपने चरित्र को अच्छा बनाएं, कभी भी अपने पति के साथ गलत व्यवहार ना करें। जिस व्यक्ति के साथ आपको रहना ही है उस व्यक्ति के साथ सही तरीके से रहें, चरित्र को अच्छा करके रखें। अगर नहीं रहना है तो आप उससे अलग होके अपने जीवन को अलग मोड़ दे सकते हैं, लेकिन कभी भी किसी के साथ रह के बेवफाई या चरित्रहीनता नहीं करनी चाहिए। आज के समय में ये सब चीज़ें बहुत जल्दी पकड़ी जाती है। अगर आप चाहते हो ना कि ये सब करके मैं अपने घर को अच्छा बना लूंगी, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला, आपका घर और बर्बाद हो जाता है। मैं उन सभी महिलाओं को बोलना चाहूँगी कि जो अपने आप को बहुत स्मार्ट समझती हैं, बहुत होशियार समझती हैं कि मैं अपने पति को, अपने घर वालों को पता नहीं चलने दूंगी कि मैं ऐसा काम कर रही हूँ, किसी को कानों कान तक खबर नहीं होगी, तो ये आप बहुत बड़ी गलती और बहुत बड़ी भूल कर रहे हो। इस चीज़ को समझो। अगर आपका नेचर, चरित्र गलत है ना, तो कहीं ना कहीं कभी ना कभी आप ज़रूर पकड़े जाओगे और फिर परिणाम बहुत ही बुरा होता है। और आज का समय सोशल मीडिया का है, तो आप जानते ही हो कि कितना बुरा आपके साथ हो सकता है। ये ज़िंदगी आपकी बद से बदतर भी हो सकती है। तो सभी चरित्रहीन महिलाएं जो अपने आप को स्मार्ट समझती है कि मैं गलत भी कर लूँगी, किसी को पता भी ना चलेगा ना, तो अब वो ज़माना नहीं रहा है। जो कमेंट है आपका कि आप ऑफिस चले जाते हो, काम पर चले जाते हो, तो आपकी पत्नी आपके पीठ पीछे क्या करती है, तो एक दिन आप छुट्टी ले लो कभी भी बाई चांस, और उस दिन या तो आप उसका पीछा करो, अगर वह काम करने वाली है, ऑफिस जाती है, तो आप उसका पीछा कर सकते हो कि क्या वो वाकई में सही काम कर रही है। आपको अगर लगता है कि वो गलत कर रही है तो एक दिन में आपको पता चल सकता है। चरित्रहीन लोगों के पीछा करने से उनका आचरण बहुत जल्दी पता चल जाता है, आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। या वो हाउस वाइफ है तो कोई भी बहाना करके आप घर से बाहर जाओ और कुछ देर बाद आप घर में आ जाओ। जब भी आपको लगता है कि इस टाइम पे वो गलत कर सकती है, मैं इस टाइम पे घर नहीं रहता, उस वक्त आप घर पे आ जाओ तो भी आपको पता चल सकता है। सामने वाले के हाव भाव से भी पता लगाया जा सकता है कि वह सही है या गलत है, वह व्यक्ति आपसे सच्चा प्यार करता है या झूठा या सिर्फ दिखावा कर रहा है। व्यक्ति की आंखें उसके चरित्र को बता देती है कि वह व्यक्ति कैसा है। अगर वह व्यक्ति आपसे झूठ बोल रहा होगा ना, तो वो आपसे नजरें नहीं मिलाएगा, आपसे आंखें मिला के बात नहीं करेगा। तो इन सब चीज़ों से भी समझ में आ सकता है। देखिए, ये तो तरीके थे पता लगाने के कि क्या व्यक्ति वास्तव में अभी भी आपको धोखा दे रहा है। इन चीज़ों का पता आप इन तरीकों से लगा सकते हैं। यहाँ मैं किसी भी महिला या किसी भी पुरुष को हर्ट नहीं करना चाहती। मेरा बस इतना ही कहना है कि आज के समय में समाज इन चीज़ों से बहुत ज़्यादा परेशान है, चरित्रहीनता से, चाहे पुरुष हो चाहे स्त्री हो। ये तो कमेंट पुरुष का था, लेकिन स्त्री भी परेशान है अपने पति के चरित्र से। तो अगर आपका चरित्र खराब है, आप जीवन में ना तो सुख शांति ना सुकून कुछ भी नहीं मिलने वाला। पल भर की खुशी के लिए अपना पूरा जीवन बर्बाद हो जाता है। ये वीडियो सिर्फ समझने मात्र के लिए है। जो भी व्यक्ति गलत कर रहा है अभी भी सुधर जाओ, संभल जाओ।
ये वीडियो आपके लिए एक प्रेरणा बनेगा। और यहाँ पे जो कमेंट किए हैं उनको मैं बताना चाहूँगी, वो बोल रहे हैं कि दो बार ऐसा उनके साथ हो गया है, क्या अब भी वह गलत कर दी? तो पहली बात तो मैं बता दूं कि जो व्यक्ति एक बार गलत काम करता है उसे एक मौका देना चाहिए, क्योंकि हो सकता है वो नासमझी, नादानी या अपने गलती का एहसास हो, उसको पश्चाताप हो, तो वो व्यक्ति अपने पश्चाताप की आग में खुद ही जल के संभल जाता है, सुधर जाता है, सही हो जाता है। लेकिन अगर वह व्यक्ति दोबारा गलती कर रहा है, दोबारा पकड़ा गया है, तो समझ लो कि वह व्यक्ति अब नहीं संभलने वाला, क्योंकि उसे चीज़ें समझ में ही नहीं आ रही कि वह गलत कर रहा है। वो बार बार ऐसी गलती करेगा। वो अपने आप को बहुत स्मार्ट समझता है कि मैं बार बार ऐसी गलती करके और अपने हस्बैंड या अपने वाइफ को मना लेता हूँ और ये लोग मान जाते हैं। दो बार से अगर तीसरी बार हो तब तो बिल्कुल भी नहीं विश्वास करना चाहिए, क्योंकि धोखा वही देता है जिसे आप मौका देते हैं। आप उसे मौका दे रहे हो बार बार धोखा देने का। आपके अंदर ऐसी कौन सी कमजोरी है जो आप बार बार उसे माफ़ किए जा रहे हो? अपनी कमजोरी, अपनी कमी पे काम करो। किसी के साथ रहने के लिए उसके गुनाहों को एक्सेप्ट मत करो। अगर व्यक्ति शराफत की ज़िंदगी जी रहा है, आपके लिए उसके मन में फीलिंग है, आपसे प्यार करता है, तो ही आपका जीवन बेहतर है। और अगर आपकी कोई ऐसी कमजोरी है जिसकी वजह से वह गलत कर रहा है, तो उस कमजोरी के चलते वो बार बार गलत करेगा जब तक आप उसके ऊपर काम करोगे। अपनी कमजोरी को ख़त्म करो। अगर आपकी कमजोरी है, आप कुछ गलत कर रहे हो, उसकी वजह से आपका पार्टनर आपको धोखा दे रहा है, आपसे चरित्रहीनता पे उतर रहा है, कुछ गलतियां कर रहा है, तो उस गलती को ख़त्म करो, अपने आप को सुधारो। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है ना, हमारे अंदर ही कुछ ऐसी कमियां होती है जो हम सामने वाले को अपने ऊपर हावी होने देते हैं, उसको गलत करने का मौका देते हैं। वह इंसान बेखौफ हो जाता है, बेपरवाह हो जाता है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या सोच रहे हो, आप क्या कर रहे हो, बस अपनी खुशी के लिए कुछ भी कर जाता है। तो ऐसे इंसान से सतर्क रहो, उसे तीसरी बार मौका बिल्कुल भी मत दो। उसे बोलो कि जहाँ वो गलत कर रहा है आप उसको उसके साथ छोड़ देते हो, आज़ाद कर देते हो। आप भी अपने जीवन को बेहतर बनाओ, साथ में सामने वाले को भी आज़ाद कर दो, तब उसे पता चलेगा कि ज़िंदगी क्या होती है, रिश्ते क्या होते हैं। कभी-कभी लोग ऐसे होते हैं कि अगर पत्नी पति के साथ है, सब सुख सुविधाएं पति दे रहा है, तो एंजॉय करने के लिए, टाइम पास करने के लिए हर कोई उसका आशिक बन जाता है, हर कोई उस पर फिदा हो जाता है। जब उसका पति उसे घर से निकाल देता है, जब वह बोल देता है कि जाओ उसी के साथ रहो, तब हर कोई अपना पल्ला झाड़ लेता है। कोई भी अपने गले मुसीबत नहीं पालना चाहता। जब तक दूसरे करके देते हैं ना, तभी तक इंजॉयमेंट होता है, तभी तक अच्छा लगता है।
उसके बाद अगर जिम्मेदारियां उठानी पड़े ना किसी की, तो बहुत कम ही लोग होते हैं जो आगे आते हैं। तो इस तरह से उसे भी पता चल जाएगा जो आपके साथ गलत कर रहा है कि उसकी औकात क्या है, सामने वाला व्यक्ति उसे किस तरह से ले रहा है। ऐसे रिश्ते से तुरंत मुक्त हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर रिश्ते में प्यार और विश्वास नहीं है तो ऐसे रिश्ते खोखले रिश्ते होते हैं, सिर्फ मुर्दा लाश की तरह ढोना ही होता है जहाँ जान नहीं होती है। उस रिश्ते में कभी भी खुशहाली और उस घर में कभी भी कामयाबी नहीं आ सकती है। साथ-साथ बच्चों का भी जीवन बर्बाद हो जाता है। तो इसीलिए हमारे देश में कानून बना है, नियम बने हैं, संस्कार बने हैं, संसार बना है कि अगर जो व्यक्ति गलत कर रहा है तो उसके साथ उसको सज़ा मिलनी चाहिए। और अगर आप ये सब चीज़ें बर्दाश्त कर रहे हो तो इसका मतलब आप में कमजोरी है, आप में कमी है। कभी भी एक मर्द एक औरत जो होती है ना, वो कभी भी ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकते कि कोई भी उसका इस्तेमाल करे, उसके साथ गलत करे और फिर भी वो उसके साथ रहे। तो बस जो कमेंट था कि मेरी पत्नी बार-बार ऐसा कर रही है तो कैसे पता लगाऊं, आप इन चीज़ों से पता लगा सकते हैं। उसका व्यवहार, नेचर आपके लिए अच्छा नहीं है। अगर वो आपसे प्यार नहीं करती है, कई बार वो आपको धोखा दे चुकी है, तो अब वक्त आ गया है उसे खुल के बोलने का। पहले आप पता लगा लो कि क्या वाकई में वो आपके साथ अब भी गलत कर रही है। पता लगाने के कई तरीके मैंने यहाँ पे आपको बता दिए हैं। पता लगाने के बाद उसे आज़ाद कर दो। किसी को ज़बरदस्ती कंट्रोल या काबू में नहीं किया जा सकता, किसी के नेचर या चरित्र को ज़बरदस्ती नहीं बदला जा सकता, क्योंकि मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया है जहां मैंने बताया है कि कुछ चीज़ें हमारे ब्लड में होती है, हमारे डीएनए में होती है, उसे नहीं बदला जा सकता। वो व्यक्ति जैसा है वैसा ही रहेगा। ये आपको समझना है कि उस व्यक्ति के साथ क्या करना है। आगे आप खुद ही समझदार हैं, आपका निर्णय आपको खुद लेना है। मेरा काम सिर्फ सलाह देना है, किसी को मजबूर नहीं करना कि आपको ऐसा ही करना। आपको जो सही लगे, जैसा सही लगे और आपका जीवन जिस चीज़ से बेहतर हो उस चीज़ को करो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सब लोगों को धन्यवाद। अगर वीडियो के माध्यम से पहली बार मेरे YouTube channel पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें। ऐसे ही वीडियो मैं अपने चैनल पे अपलोड करती रहती हूँ। अगर ऐसे ही वीडियो आप लगातार देखना चाहते हैं तो बिल्कुल भी बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। वीडियो अगर आप फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें, स्टार देके हमें सपोर्ट जरूर करें। फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक आप सब लोगों को जय श्री राम।